आज के video में हम बात करेंगे टीजीटी पोस्ट के बारे में, टीजीटी eligibility conditions जो कि DSSSB के द्वारा notification release किया जाएगा। आपको पता होगा बहुत ही जल्द इसका notification release होने वाला है। अभी इसका जो लेटेस्ट अपडेट आया था उसमें 16,000 प्लस वैकेंसीज हैं, जिसमें कि टीजीटी के लिए दस हज़ार नौ सौ छप्पन ten thousand nine hundred fifty six vacancies TGT के लिए आने वाली हैं और बहुत जल्द इसका notification भी रिलीज़ किया जाना है। तो आज इस video में मैं आपको टीजीटी के लिए क्या eligibility criteria रहता है, age limit and subject combination, जिसको लेकर के काफ़ी डाउट होते हैं। तो Subject combination यानी टीजीटी की जो वैकेंसीज आएंगी उसमें आपने प्रीवियस में भी देखा होगा Subject combination को लेकर के काफ़ी डाउट रहता है। तो ये सारा मैं आपका आज इस video में क्लियर करूंगी, क्वालिफिकेशन एंड age limit. आज आपके जो भी सब्जेक्ट्स को लेकर के टीजीटी वैकेंसीज को लेकर के आपको सारे जो डाउट्स हैं eligibility criteria वो आपके क्लियर हो जाएगी। बहुत जल्द इसका notification release होगा। तो अगर आप भी टीजीटी के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं, टीचर जॉब के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको DSSSB TGT के लिए भी अप्लाई करना चाहिए अगर आप इसके लिए एलिजिबल हों, क्योंकि DSSSB के लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन पोस्टिंग आपकी दिल्ली स्टेट में रहती है। ओके, सो सारी इंफॉर्मेशन दूंगी, video को एंड तक जरूर देखेगा। Hello friends, मैं हूं आस्था एंड welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. तो TGT means trained graduate teacher. TGT के लिए वैकेंसीज हमने देखी, अपकमिंग वैकेंसीज DSSSB के द्वारा ten thousand nine hundred fifty six vacancies आने वाली हैं। अब टीजीटी के लिए जो वैकेंसीज आती हैं ये सब्जेक्ट वाइज अलग अलग वैकेंसीज आती हैं, तो हम सभी सब्जेक्ट्स के लिए देखेंगे आप एलिजिबल हैं या नहीं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि अगर आप टीजीटी टीचर बनना चाहते हैं, मेन पॉइंट्स अभी आपके यहाँ पर क्वालिफिकेशन को लेकर के क्लियर कर देती हूँ, उसके बाद हम Subject combination देखेंगे। अगर आप टीजीटी बनना चाहते हैं, TGT teacher, trained graduate teacher, तो आपके पास सबसे पहले तो आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। ग्रेजुएशन आपका मिनिमम 45% मार्क्स के साथ, ये एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए, मीन्स आपके ऑल ओवर आपका ग्रेजुएशन एग्रीगेट मार्क्स 45 होना चाहिए, ठीक है। मिनिमम 45% से ग्रेजुएशन कंप्लीट हो, प्लस आपने बीएड किया हो, एंड थर्ड आपका सीटेट सेकेंड पेपर आपका क्लियर होना चाहिए। तो ये तीन आपके ज़रूरी हैं, तभी आप टीजीटी के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब हम बात करेंगे कि इसमें Subject combination क्या रहता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए। टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए क्या आपके पास ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट होना चाहिए तो आप एलिजिबल रहेंगे। तो यहाँ पर आपके पास फाइव ऑप्शन हैं।
अगर आप टीजीटी नेचुरल साइंस की वैकेंसीज आती हैं और उसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके ग्रेजुएशन लेवल पर कम से कम दो साल तक, कम से कम दो साल तक आपने chemistry, physics, biology, zoology and botany, इनमें से कोई एक भी सब्जेक्ट अगर आपने ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा हुआ है, ग्रेजुएशन अगर आपने इनमें से किसी भी एक सब्जेक्ट से की हुई है, कम से कम दो साल तक आपका ये सब्जेक्ट होना चाहिए, तो फिर आप टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए एलिजिबल होते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए, तो टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए आपके पास मैथ्स ऑनर से आपने किया हो ग्रेजुएशन कम से कम दो साल, वही आपका रहेगा कि ग्रेजुएशन में कम से कम दो साल तक आपने एज ए सब्जेक्ट पढ़ा हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए ये अगर आप साइंस साइड से बीएससी करते हैं, आपने देखा भी होगा कि अगर आप साइंस सब्जेक्ट से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हैं तो chemistry, physics, biology, zoology, botany, इनमें से कोई एक ना एक सब्जेक्ट आपके पास होगा एंड मैथ, इनमें से कोई एक ना एक सब्जेक्ट आपके पास ज़रूर होगा। तो अगर आपके पास इनमें साइंस सब्जेक्ट से आपने सीधी सी सिंपल सी बात है कि अगर आपने साइंस से ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप टीजीटी नेचुरल साइंस के लिए एलिजिबल हैं, और अगर आपने मैथमेटिक्स से भी किया हुआ है तो फिर आप टीजीटी मैथ के लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे टीजीटी सोशल साइंस टीचर के लिए। टीजीटी सोशल साइंस के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका ग्रेजुएशन लेवल पर कोई एक सब्जेक्ट अगर इनमें से है, history, political science, economics, business study, sociology, geography and psychology, अगर इनमें से किसी एक भी सब्जेक्ट से आपने अपना ग्रेजुएशन किया हुआ है तो फिर आप टीजीटी सोशल साइंस के लिए एलिजिबल रहते हैं। ये हम Subject combination देख रहे हैं, बाकी बीएड एंड सीटेट सभी के लिए कंपलसरी है। ओके, टीचिंग पोस्ट के लिए ये दोनों आपके पास होना जरूरी है। Subject combination में social science and natural science का हमने देखा। इसके बाद अब बात आती है लैंग्वेजेस की, जैसे कि इंग्लिश है, हिंदी है, संस्कृत है, उर्दू है, बंगाली है, इनके लिए भी वैकेंसीज आती हैं लैंग्वेजेस की। तो ऑब्वियसली अगर आप किसी लैंग्वेज से आप टीजीटी करना चाहते हैं, किसी भी पर्टिकुलर लैंग्वेज से अगर आपने किया हुआ है ग्रेजुएशन, तो आप उस लैंग्वेज की टीजीटी पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी रखेंगे। वहीं टीजीटी कंप्यूटर के लिए अगर हम बात करें, इसके लिए क्या आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, तो इसमें या तो आपने बीसीए किया हो या फिर आपने ग्रेजुएशन इन कंप्यूटर साइंस किया हो, बीई बीटेक अगर आपने कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में किया हो, या फिर ग्रेजुएशन आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया हो लेकिन ए लेवल का जो कोर्स होता है D O E A C C, ये आपके पास होना चाहिए। तो फिर आप टीजीटी कंप्यूटर के जो टीचर रहते हैं उनके लिए एलिजिबल रहते हैं।
और age limit की अगर हम बात करें तो DSSSB में टीजीटी की जो वैकेंसीज आती है इसमें अपर age limit 32 ईयर रहती है। 32 ईयर तक अगर आप एलिजिबल रहते हैं, जो भी क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है वो आप फुलफिल करते हैं तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत जल्द इसका notification रिलीज़ किया जाना है और 10,000 प्लस वैकेंसीज है, लगभग 11,000 वैकेंसीज टीजीटी पोस्ट के लिए आने वाली हैं। सो, अगर आप इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास है, ग्रेजुएशन आपने किया है और साथ में बीएड या सीटेट आपने किया हुआ है, तो फिर आप वेट कीजिए, DSSSB की वेबसाइट पर अपडेट रहिए। जैसे ही notification रिलीज़ होगा, एक तो आप अपडेट रह सकते हैं या फिर मेरे channel को subscribe करके रखिए। जैसे ही notification आएगा मैं डिटेल में video अपलोड करूंगी। आशा करती हूँ ये video आपको पसंद आया होगा, हेल्पफुल रहा होगा। video पसंद आया हो तो video को लाइक कीजिएगा। अभी भी अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.